हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का आपके यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। और आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं बिहार एसएससी के द्वारा यहाँ पर स्टेनोग्राफर के लिए एक बहुत बड़ी वैकेंसी निकाली गई है। तो आज इस वीडियो में बात करेंगे कि आप इस फॉर्म के अंदर इसका जो फुल नोटिफिकेशन है वो क्या है और इसे कैसे कौन-कौन लोग भर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना कोई देरी के। तो सबसे पहले आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पर आवेदन प्रारंभ की तिथि दिया गया है पंद्रह मई, यानी कि आज से स्टार्ट हो चुका है। और आवेदन की अंतिम तिथि यहाँ पे चौदह जून दो हज़ार तेईस दिया गया है, यानी आपको यहाँ पर पूरा एक महीना का यहाँ पे समय दिया गया है आपको ये फॉर्म भरने के लिए। इसके बाद अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर साफ-साफ मेंशन किया गया है कि ये जो फॉर्म है वो आशुलिपिक अनुदेशक आशुलेखन यानी स्टेनोग्राफर के लिए है, जहाँ पर भारतीय नागरिक इसे अप्लाई कर सकते हैं। अगर हम बात करते हैं इसके जिसमें कि लेवल पेमेंट के बारे में और क्वालिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पे साफ लिखा हुआ है कि लेवल सिक्स का पेमेंट यहाँ पे होगा और यहाँ पे कम से कम ट्वेल्थ पास होना ज़रूरी है। जिसमें लिखा गया है कि टाइपिंग जो होना चाहिए यानी आशुलेखन की जो आपका जो स्पीड होता है वो अस्सी शब्द प्रति मिनट होना चाहिए हिंदी में, तथा हिंदी कंप्यूटर में आपको टाइपिंग तीस शब्द प्रति मिनट होना चाहिए और साथ में लिखा गया अंग्रेजी में आपका पैंतीस वर्ड पर मिनट होना चाहिए। यानी इससे कह रहा है कि आपको शॉर्ट हैंड कम से कम अस्सी वर्ड पर मिनट में आपको आना चाहिए और हिंदी टाइपिंग तीस वर्ड पर मिनट में और आपका इंग्लिश जो टाइपिंग है वो पैंतीस वर्ड पर मिनट में। और ये तीनों रिक्वायरमेंट है, इसमें ऐसा नहीं कि कोई एक लाना है, इसमें तथा लिखा है या नहीं लिखा है, इसलिए आप यहाँ पे तीनों मान के चलेंगे। इसके बाद अगर बात करें कि नंबर ऑफ सीट्स इसके अंदर कितना दिया गया है, तो टोटल इसमें सात सीटें देखने को मिल रही है। इसके अलावा भी देखेंगे तो और यहाँ पर आप देखेंगे आशुलिपिक है जो सामान्य प्रशासन विभाग के लिए है, लेवल फोर का पेमेंट आएगा जो ट्वेल्थ यहाँ भी मांगा जा रहा है। और आशु लेखन के साथ में कंप्यूटर टाइपिंग होना चाहिए और कंप्यूटर का बेसिक नॉलेज आपके पास होना चाहिए, तब आप आशुलिपिक सामान्य प्रशासन विभाग में भर सकते हैं। अगर हम टोटल वैकेंसी की बात यहाँ पे करें तो टोटल यहाँ पे आप देखेंगे तो टोटल दो सौ बत्तीस सीट यहाँ पे टोटल देखने को मिल रहा है, यानी ये टोटल वैकेंसी जो आपका है दो सौ बत्तीस पदों पे निकाली गई है, ये ध्यान रखना है। और जिसमें पैंतीस परसेंट यहाँ पर आरक्षण दिया गया है वो भी यहाँ पे बताया गया है। अब ये अगर रिक्तियाँ जो है लिखा हुआ है कि ये बढ़ भी सकती है और घट भी सकती है। अगर हम क्वालिफिकेशंस की बात करें तो मैंने आपको जैसे कहा कि आपको ट्वेल्थ पास हो जाना चाहिए। आवेदन की अंतिम तिथि तक यहाँ कहा जा रहा है कि अगर आप ट्वेल्थ पास कर चुके हैं तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। साथ में यहाँ पे लिखा समकक्ष के बारे में, तो समकक्ष किसे माना जाता है, जैसे मौलवी प्रमाण पत्र यानी जिसने मौलवी किया है उर्दू बोर्ड से, आईटीआई के साथ जिसने यहाँ पर आईटीआई कंप्लीट किया है वो बच्चे, साथ में पॉलिटेक्निक कंप्लीट किया है वो बच्चे, वो इंटर के समकक्ष माने जाएंगे। यानी अगर मौलवी पा, पास किए हैं, आईटीआई पास किए हैं, पॉलिटेक्निक पास किए हैं, तब भी आप ट्वेल्थ माने जाएंगे अगर आपके पास इंटरमीडिएट नहीं है तो, तो आप इस फॉर्म का अप्लाई कर सकते हैं। न्यूनतम तकनीकी योग्यता के बारे में कह रहा है, टेक्निकल क्वालिफिकेशंस के बारे में, तो मैंने आपको कहा ऑनलाइन आवेदन समर्पित करते हैं करने की अंतिम तिथि तक अभ्यर्थी को मान्यता प्राप्त संस्थान से उपरोक्त तालिका में वर्णित पदों या विभागों के सामने उल्लिखित न्यूनतम तकनीकी योग्यता धारण करना अनिवार्य होगा। सिंपल सा है कि तीस वर्ड पर मिनट आपको हिंदी में टाइपिंग पैंतीस वर्ड पर मिनट आपका इंग्लिश में टाइपिंग और अस्सी वर्ड पर मिनट जो आपका है वो स्टेनोग्राफर का होना चाहिए, वो यहाँ पे बता दिया गया है। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ तो और यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ पे आपका है उम्र सीमा के बारे में, यानी एज कैलकुलेशन की बात कहा गया है। एज यहाँ पे कैलकुलेट आपका एक अगस्त 2022 के आधार पर किया जाएगा और ये यहाँ पे कम से कम न्यूनतम उम्र दिया गया है, कम से कम अठारह साल आपको होना हो जाना चाहिए और मैक्सिमम अधिकतम उम्र देखेंगे जनरल कैटेगरी मेल के लिए सैंतीस साल है, यानी कि अठारह से सैंतीस साल जिसका भी हुआ है वो अप्लाई कर सकते हैं। महिलाओं के अंदर बताया गया चालीस साल, जो कि जनरल कैटेगरी की महिलाएं हैं। E B C, B C one और बी सी टू की हम बात करूँ तो यहाँ पे मेल और पुरुष दोनों के यहाँ पे चालीस साल है और एस सी एस टी को यहाँ पे बयालीस साल है, यानी कि सैंतीस में पाँच साल एस सी एस टी को और तीन साल छूट मिला है ओ बी सी को, ये यहाँ पे बताया गया है। इसके अलावा मैं बात करूँ एग्जामिनेशन फॉर्म्स के बारे में तो यहाँ पे पीटी का जो एग्जामिनेशन फॉर्म है वो यहाँ पे लिखा गया है कि पैसा आपको कितना लगेगा जनरल कैटेगरी के लिए, ओबीसी के लिए और बीसी वन बीसी टू के लिए पाँच सौ चालीस रुपया। एस सी एस टी की कहा गया है जो बिहार के अस्थायी निवासी उनको एक सौ पैंतीस और जितने भी विकलांग हैं चाहे किसी भी जाति को हों उनको भी एक सौ पैंतीस रुपये लगेगा। और सभी श्रेणी के महिलाएं जो सिर्फ बिहार के अस्थायी निवासी हैं उनको भी यहाँ पे एक सौ पैंतीस और बाकी जो अदर अदर राज्य के जो भी महिलाएं या पुरुष होंगे उनको यहाँ पे पाँच सौ चालीस रुपया लगेगा, वो ये भी यहाँ पे बताया है। और यहाँ पे साथ में ये लिखा गया है कि परीक्षा की प्रकृति यानी कि सिलेबस कैसे होंगे, क्या कितने तरीके से होंगे, सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में वो बताया गया है। तो यहाँ पे लिखा वस्तुनिष्ठ होंगे यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होगा। जहाँ पे लिखा गया कि अगर चालीस हज़ार से ज़्यादा अधिक आवेदन प्राप्त करने पर प्रारंभिक परीक्षा आयोजित की जाएगी, यानी अगर चालीस हज़ार से ज़्यादा अगर आप यहाँ पे फॉर्म भरा गया है तो यहाँ पे इसका एग्जामिनेशन होगा। अधिक आवेदन प्राप्त होने पर प्रारंभिक परीक्षा एक से अधिक चरणों में भी किया जा सकता है, ये यहाँ पे बता दिया गया। उसके बाद परीक्षा परिणाम जो है सामान्यीकरण यानी कि नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया पे लागू करते हुए यहाँ पे लागू की जाएगी। टोटल यहाँ पीटी के लिए, पीटी से जो आगे जो बढ़ेंगे तो यहाँ पे पाँच गुना बच्चों का रिजल्ट दिया जाएगा, जहाँ पे आपका व्यवहारिक परीक्षा के लिए बुलाया जाएगा। इसके बाद अगर बात करें परीक्षा में क्या क्या पत्र क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो यहाँ पे सामान्य अध्ययन है जिसमें जीके और आपका करंट अफेयर आ जाता है, मैथ है, साइंस है और यहाँ पे आपका रीजनिंग है। तो टोटल यहाँ पे डेढ़ सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे और यहाँ पर सही करने के लिए आपको चार क्वेश्चन दिए जाएंगे, ये चार नंबर मिलेंगे। और यहाँ पे अगर निगेटिव होता है आपका तो एक यहाँ पर नंबर काट लिए जाएंगे। टोटल घंटा आपको यहाँ पे दो घंटा पंद्रह मिनट का समय भी दिया जाएगा, ये भी यहाँ पर बताया गया है। अब बात करते हैं लिखित परीक्षा का सिलेबस किस प्रकार से है, क्या क्या पूछे जाएंगे, तो यहाँ पर पूरा आपको देखने को मिलेगा। अगर इसका चाहिए तो आपको यहाँ पर इसका पीडीएफ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर जाके देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ देखेंगे आपको फिर इसके बाद स्किल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा जो बच्चे पास कर जाएंगे। तो यहाँ पर जो डिक्टेशन है आपका यानी हिंदी श्रुति लेख है, अस्सी शब्द पर वर्ड पर मिनट आपका होना चाहिए और यहाँ पर चार मिनट तक आपको लेखापान की जाँच की जाएगी। पहला तो ये कहा है। इसके बाद यहाँ पर आपको डिक्टेशन लिखने के लिए भी दिया जाएगा। एक मिनट का यहाँ पे लेखापान लेखापान जांच के बाद आपको डिक्टेशन लिख दिया जाएगा। उसके बाद श्रुति लेख टंकित की बात करता है तो आपको बीस मिनट का समय दिया जाएगा यहाँ पे श्रुति लेख टंकित करने के लिए।
और उसके बाद यहाँ पे 10 प्रतिशत ज़्यादा आपका गलती नहीं होना चाहिए, यानी कि 90 परसेंट अगर एक्यूरेसी है तो आपको ये सही माना जाएगा। अगर आप 90 89 परसेंट एक्यूरेसी करते हैं तो आप डिस्क्वालीफाई होंगे। तो आपको 90 परसेंट से प्लस आपको हमेशा क्या लाना आपको है, एक्यूरेसी लाना है। अगर वहीं पे हिंदी टाइपिंग की बात करते हैं तो तीस शब्द प्रति मिनट होना चाहिए, यानी तीन सौ शब्द आपका दस मिनट के अंदर टाइप हो जाना चाहिए। उसके बाद यहाँ पर जो इंग्लिश टाइपिंग है साढ़े तीन सौ शब्द आपको होना चाहिए दस मिनट के अंदर, यानी पैंतीस वर्ड पर मिनट के यहाँ पे मांगा जा रहा है। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे जो यहाँ पे एक्यूरेसी मांगा गया है वो डेढ़ परसेंट है, यानी कि आपको 98.5 परसेंट तक आपको एक्यूरेसी हमेशा मेंशन करना होगा, वो यहाँ पे बता दिया गया है। लिखित परीक्षा के बाद जो आपका स्किल टेस्ट होगा उसके बाद यहाँ पे सूचना प्रकाशित की जाएगी एवं प्रकाशित सूचना के आलोक में ही वैवाहिक परीक्षा का आयोजन भी किया जाएगा, यानी पीटी एग्जामिनेशन हो जाने के बाद ही आपका स्किल टेस्ट के बारे में अलग से एक नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। यहाँ पे क्वालिफाइंग मार्क्स है, इसका कोई मतलब नहीं करता है, लेकिन इसको आपको देख लेना इसी तरह है, इसको कोई काम का है नहीं। इसके बाद अगर मैं बात करूँ तो इसमें इंफॉर्मेशन जो इंपॉर्टेंट हो, अगर जो बच्चे आरक्षण का दावा कर रहे हैं जैसे S C S T O B C, अगर आरक्षण का दावा कर रहे हैं तो ध्यान रखना कि आपका ये सभी डॉक्यूमेंट जो है S C S T certificate या ओ बी सी सर्टिफिकेट वो राज्य सरकार द्वारा अधिसूचित पदाधिकारी द्वारा निर्गत होना चाहिए। तो ये ध्यान रखना, आपको नवासी प्रमाण पत्र भी बना के रख लेना होगा और ये काउंसलिंग के समय में आपको देना होगा। अगर आप नहीं दे पाएंगे तो आपको जनरल कैटेगरी मान लिया जाएगा। ये यहाँ पे सभी के लिए बताया गया है। लेकिन अगर महिलाओं की बात करते हैं, जो महिलाएँ आरक्षण का दावा करने वाली हैं, विवाहित महिलाएं हैं, उनका जाति या क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट जो होगा उनके पिता का नाम का होना चाहिए, ना कि उनके पति का नाम का। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तो अपने पति का नाम का कोई भी डॉक्यूमेंट आपको नहीं बनाना है, मेनली आपको जाति प्रमाण पत्र आपके पापा का नाम का ही बनाना है, वो आपको ध्यान रखना है। और ये कहाँ से बनेगा, तो आपका जहाँ से नहरा था, यानी आपको जो घर एकदम है महिलाओं का, वहीं से उनका बनेगा। तो आपको ये बनवा के रख लेना है ताकि आपको बाद में कोई दिक्कत ना हो। तो ये रहा इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो आपको ज़रूरी था, तो मैंने आपको बता दिया है। अगला वीडियो जो होगा कैसे ऑनलाइन करना है इसके बारे में आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए, आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलेंगे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.